हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे SAINIK SAMACHAR चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे पूर्व सैनिकों के ओआरओपी को लेकर, इक्वल एमएसपी को लेकर। दोस्तों, अब सरकार ने जो है, सरकार का जो रुख है, सरकार ने जो है जल्दी जल्दी फैसले लेने शुरू कर दिए हैं और पूरी तरह से कोशिश ये रहेगी कि चुनाव से पहले जितने भी पेंडिंग मुद्दे हैं, चाहे वो वन रैंक वन पेंशन का हो या इक्वल एमएसपी का हो, वो सब 18 महीने का डीए एरियर हो, उन सब पे जो है सभी जेसीओ जवानों जितने भी पूर्व सैनिक हैं उनको उनका हक मिल सके। और ये दोस्तों अभी जो रिसेंटली फैसले लिए गए हैं उससे देख के लग रहा है कि सरकार जो है इन सभी चीज़ों के लिए पॉजिटिव है। दोस्तों, ऐसा हम क्यों कह रहे हैं इसके बारे में बात करेंगे कि ऐसा क्या हुआ है जिसकी वजह से जो है ऐसा लग रहा है कि जो अभी सरकार है उनका मेन मोटिव ये है कि वो किसी तरीके से जो है जितने भी केंद्रीय कर्मचारी हैं, जितने भी पूर्व सैनिक हैं, जितने भी जेसीओ जवान हैं, उनको उनका हक मिले, क्योंकि ये आने वाले चुनाव में काफ़ी बड़ा जो है रोल प्ले करेगा। दोस्तों, दो ऐसे इंपॉर्टेंट अपडेट हुए हैं जिसकी वजह से ऐसा लग रहा है कि आने वाले टाइम में जो है सरकार का फोकस जेसीओ जवानों सैनिकों पर रहेगा और उनकी मांगों पर विचार किया जाएगा। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं आज के इन सभी इंपॉर्टेंट अपडेट्स के बारे में। दोस्तों, अगर चैनल पर आप पहली बार हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, जिससे आने वाली हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे, और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। दोस्तों, पहली बात हम करते हैं जहाँ पे आप सबको लगा होगा कि अचानक जो है जो वन रैंक वन पेंशन की जो अभी किश्तें हैं वो आप देख सकते हैं कि आनी शुरू हो गई हैं। इससे पहले भी दोस्तों रक्षा मंत्री का नवंबर में आ चुका था कि किसी तरीके से जो है थर्ड किश्त जो है फटाफट जो है पूर्व सैनिकों के अकाउंट में चली जानी चाहिए। वो था दोस्तों पहले, लेकिन अब आप देख सकते हैं कि लोकसभा चुनाव है और अभी किसी का कोई आदेश भी नहीं आया, लेकिन दिसंबर में, जनवरी में अचानक जो है लोगों के अकाउंट में फोर्थ इंस्टॉलमेंट क्रेडिट होना शुरू हो गया है। तो दोस्तों, एक पॉइंट तो ये दिखा रहा है कि यहाँ पे जो जवानों की मेन चीज़ें हैं उनमें अगर देरी नहीं की जाएगी और उनके डिमांड्स को टाइमली इम्प्लीमेंट किया जाएगा तो ये आने वाले टाइम में एक बड़ा रोल प्ले करेगा जो अभी लोकसभा के चुनाव है, क्योंकि सैनिकों का बहुत बड़ा इसमें योगदान रहेगा। दूसरा दोस्तों, एक और अभी जो रिसेंटली हुई है, जो इसके ऊपर जो है अभी लेटेस्ट नोटिफिकेशन जारी किया गया और जिससे लग रहा है कि आ, सरकार जो है सैनिकों के वेलफेयर के ऊपर जो है काफ़ी ज़्यादा ध्यान दे रही है। दोस्तों वो है आपका जो टोल टैक्स को लेकर रिलेटेड है। टोल टैक्स में जहाँ पे पूर्व सैनिकों के साथ या केंद्रीय जो सर्विंग सैनिक हैं उनके साथ जो इश्यूज़ आ रहे थे, कई जगह पे उनके साथ जो है बदतमीज़ी की जा रही थी, कई जगह पे जो है उनसे ज़बरदस्ती ले लिया जा रहा था टोल टैक्स, उसको लेकर भी दोस्तों सरकार की तरफ से ताबड़तोड़ जो नोटिफिकेशन लेटर जारी किया गया, अर्जेंट लेटर जारी किया गया। अगर उसका आप सब्जेक्ट भी देखते हैं तो अर्जेंट है और उसमें भी ये लिखा गया है कि किसी भी सैनिक को, एक तो रूल अलग तरीके से है कि रूल तो है ही कि किसी भी सर्विंग को, चाहे वो छुट्टी पे हो चाहे वो काम पे हो, उनसे टोल टैक्स नहीं लिया जाएगा। लेकिन ये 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 भी हो सकता था कि इसको काफ़ी दिन बाद इसको इम्प्लीमेंट करते, लेकिन सैनिकों के वेलफेयर को ध्यान में रखते हुए सरकार ने इसको फटाफट एक्शन लिया और अभी जो है ये नया लेटेस्ट अपडेट जारी कर दिया है। दोस्तों देख सकते हैं इसमें लेटर में साफ लिखा है कि <clears throat> it has been observed that there are several complaints receiving from armed forces personnel for their dishonour at various toll plaza. जो पूर्व सैनिक हैं बहुत सारे कंप्लेंट उनके आ रही है और इसको इमीडिएटली जो है स्टॉप करना चाहिए। While they are discharging their officials duty. NHAI policy circular बताया इसमें, therefore it is requested to ensure compliance on above policy. तो दोस्तों इसमें भी जो है जल्द ही इसमें एक्शन लिया गया है और ये मेक श्योर किया गया है कि किसी भी सैनिकों को जो है दिक्कत ना हो और ये भी क्लैरिटी कर दिया गया है कि अभी जो है सिर्फ और सिर्फ ये सैनिकों के लिए, जो सर्विंग सैनिक हैं उनके लिए है, अभी पूर्व सैनिकों के लिए जो है व्यवस्था नहीं है, जिससे कि आने वाले टाइम में कोई क्लैश ना हो सके और सबको क्लियर है। इसके अलावा दोस्तों अभी वन रैंक वन पेंशन जो टू है उसकी विसंगतियों को लेकर भी सीधे सीधे जो है लेटर दिया लिखा गया है प्राइम मिनिस्टर को, रक्षा मंत्री जी को, राष्ट्रपति जी को। और जिस तरह के दोस्तों ये एक्शन हो रहे हैं, चाहे वन रैंक वन पेंशन की जो चौथी किश्त हो या टोल टैक्स को लेकर हो या जो अभी रेल रोको आंदोलन हुआ था उस टाइम पे जो है सरकार ने फटाफट जो है पूर्व सैनिकों की बात सुनी, उन चीज़ों को लेकर एक तरीके से उम्मीद बनी है कि जो बाकी पेंडिंग मुद्दे हैं, चाहे वो इक्वल एमएसपी पर जो है पूर्व सैनिकों का जो इतने दिनों से जो है केस चल रहा है उसको लेकर, या वन रैंक वन पेंशन की जो है विसंगतियों को लेकर, और तीसरा जो है वो 18 महीने का डीए एरियर जो कि अभी आपका जो है जनवरी 2024 तक जो है पूर्व सैनिकों ने और केंद्रीय कर्मचारियों के संगठन ने मांग की है, उसको लेकर जो है, और अभी एक फरवरी को भी जो है एक बैठक होने जा रही है, उसमें भी काफ़ी उम्मीदें जग रही है। तो दोस्तों ये जस्ट एक चीज़ें जो हो रही है, जो क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में हो रही है, और इसमें लग रहा है कि जो है कर्मचारियों के बेनिफिट के लिए हो रहा है। और इसके अलावा दोस्तों हाल ही में जो अभी पूर्व सैनिकों की तरफ से चुनाव लड़ने की भी बात की जा रही है, तो उन सब चीज़ों को देखकर ऐसा लग रहा है कि जो पूर्व सैनिकों की और केंद्रीय कर्मचारियों की लॉन्ग पेंडिंग डिमांड्स है, अठारह महीने का D A arrear, O R O P two plus पे जो अभी की विसंगतियों को लेकर बड़ा जो है आंदोलन चल रहा है, उसको लेकर सरकार जल्दी दोस्तों इन चीज़ों को इम्प्लीमेंट कर सकती है। तो दोस्तों ये थे आज के इम्पोर्टेंट अपडेट सभी पूर्व सैनिकों के लिए, केंद्रीय कर्मचारियों के लिए। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.